Hello friends, welcome to our YouTube channel Edupharmacy. आज के इस वीडियो में हम आपको बच्चों में उपयोग की जाने वाली एक सस्पेंशन का फुल रिव्यू देने जा रहे हैं, जिसका नाम है Febrex Plus DS सस्पेंशन। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। इस दवा के हम कंटेंट पहले चेक करेंगे, जिसमें आपको ईच फाइव एम एल में पैरासीटामोल टू फिफ्टी एम जी पर रहेगा, फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड फाइव एम जी पर है, क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट जो कि है टू एम जी पर इस दवा में रहता है। यहाँ सिक्सटी एम एल का एक पूरा पैक है जो कॉस्ट करता है नाइन्टी थ्री रुपीज़। इस दवा को मैन्युफैक्चर किया जाता है इंडोको रेमेडीज लिमिटेड द्वारा। तो आइए एक एक कर हम इस दवा की आपको विशेषताएं भी बता देते हैं। तो दोस्तों, Febrex Plus DS सस्पेंशन का उपयोग बच्चों में किया जाता है, जो कि सामान्य सर्दी मतलब कॉमन कोल्ड से राहत देने का काम करती है। यह दवा बंद नाक हो, बहती नाक हो, आंखों में पानी आना, छींक आना जैसी समस्या से राहत देती है। फेब्रेक्स प्लस सस्पेंशन बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे वहां आसानी से बाहर आ जाए। इसे देने पर खांसी और बुखार में भी आराम मिल जाता है और साथ ही सर्दी की वजह से सांस लेने में अगर दिक्कत हो रही हो तो उसमें भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। साइड इफेक्ट भी हैं लेकिन इस दवा के कुछ, जैसे कि नौसिया की समस्या हो सकती है, उल्टी होना, एलर्जिक रिएक्शन या हेडेक जैसी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ साइड इफेक्ट हर कंडीशन में नहीं होता है, माइनर कंडीशन में होता है। डोज नॉर्मली इस दवा को दो साल के ऊपर के बच्चों को दी जाती है, बाकी डॉक्टर चाहे तो डोज कम करके भी इस दवा को रिकमेंड कर सकते हैं। इस मेडिसिन को ढाई से लगाकर पाँच एम एल तक दिया जा सकता है, लेकिन पूरे तरह से यहाँ बच्चे की कंडीशन, एज और डॉक्टर के ऊपर ही डिपेंड करता है। आपके बच्चे को डोज आप सिर्फ अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही दीजिएगा, क्योंकि हर कंडीशन एज के अकॉर्डिंग जो डोज है वहाँ अलग-अलग हो सकते हैं। क्योंकि अगर आप बच्चे को ओवरडोज करवाएंगे तो इसके साइड इफेक्ट भी बच्चे को हो सकते हैं, इसलिए इसे सिर्फ आप अपने डॉक्टर के एडवाइस से ही दें। I hope आपको हमारे द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस सस्पेंशन से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना है तो कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। आपकी क्वेश्चन का हम जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। इसी तरह रोजाना दवाइयों से जुड़ी जानकारी आसान शब्दों में पाने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। और जब भी आप इस सस्पेंशन को उपयोग करें तो इस तरह से अच्छे तरह से शेक जरूर कर लें ताकि आपको इस दवा का रिजल्ट अच्छा मिल सके। जल्दी मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।